पहले मैं सोच रहा था मैंने जैसे ये वीडियो देखी कि ये वीडियो आपको दिखानी ज़रूरी है अपनी ओडियन्स को तो मैंने सुचा वीडियो क्रेट करता हूँ लेकिन फिर मेरे दिमाग में है यार ऐसे सही नहीं होगा अगर दूसरे भाई ने कितना टाइम लगाया पहले वीडियो दूसरे लेकि तो मैंने वीडियोरा अंच रहा आपक्राइम करता है अबस्टाबरस को वीडियोरा इसे बड़रूरा करता है याँ टूसरे खुआराएम मैंने भादानी वीडियोराईम साल 2013 आम आदमी पार्टी अभी अभी चुन कर आई थी और इस पार्टी को ऐसे लोगों की जरूरत थी जो शोशल मेडिया पे काम कर सके वैसे तो आम आदमी पार्टी की शोशल मेडिया टीम दिन रात मेहनत करती थी और आम आदमी पार्टी को जनता के सामने उनके नजरों के सामने रखने के लिए शोशल मेडिया पे तरह-तरह के कंटेंट अप्लोड किया करते हैं कभी वीडियो कभी ग्राफिक्स तो कभी गाने के जरीए जनता का ध्यान अपनी तरफ खीचा जाता और उसी टीम में एक 19 साल का लड़का भी था जो कि पार्टी के लिए वीडियोस एडिट किया करता था और ये लड़का था नन अदर दन धुरुवराटी पर इससे कुछ आगे करने के लिए जरूरी था कि लोगों से डिरेक्ट कॉंटेक्ट बनाया जा दुनिया के सामने आया जा दुनिया तीजी से बदल रही थी और पॉलिटिकल पार्टी से केंपैणिंग के तरीके भी अब पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ लोगों के बीज में जाके उनसे वोट नहीं मांगते थे बलकि शोशल मीडिया के माध्यम से भी उनसे वोट मांगे जाते थे शोशेल मीडिया का भर पूर इस्तिमाल हो रहा था इन सभी मामलों को देखते हुए 2013 के अंत में धुर्वराटी ने एक यूट्यूब चैनल बनाया और लग गया उस पर वीडियोज अप्लोड करने वे चलिए यह जो पूरा मामला है इसको असानी समझने के लिए एक टाइम लाइन के उपर समझते है एका दुखका वीडियोज अप्लोड करते करते दुर्वराटी के 2014 तक 1000 सब्सक्राइबर हो चुके थे 7 अक्टूबर 2014 को दुर्वराटी ने एक वीडियो अप्लोड किया जिसका टाइटल था बीजेपी एक्सपोजड हैस्टैग केजरिवाल फिर से और इस वीडियो में उसने आदिया दुर्वराटी को सब्सक्राइबर थे वो तेई से बढ़ने लगे क्योंकि आम आदमी पाटी का हाथ उसके कंदों के उपर था तो वो भी बिना रुके वीडियो बनाता चला गया अब तक दुर्व को यह समझ में आ चुका था कि आदिया दूर्वर फैक्स दिखाकर लोग को मैंनुपलेट किया जा सकता है और वो भी बहुत असानी से वह एक कहावत है जूट से जादा खतरनाक होता है आदा सच कुछ वैसा ही पर यह बात धुरुव राठी को भी नहीं पता था कि हमारे भारत देश की जनता इतनी आसानी से मूर्ख बन जाएगी और उसे इतना इनॉर्मस अमांट में सपोर्ट मिलेगा एक्चली ना मूर्ख नहीं बनी जनता मूर्ख नहीं बनी एक्चली यह रवानी में एक निवुन निच्वड़ के पीना फिर उसके बाद अपने जो भी दिन के दिन चर रहा है वह फूलो करने हैं तो तो सारी करना स्टार्ट कर दें outright यह बात कहती है उसे फूलो किया गया ऐसे हैगर विराटकोली कुछ कह दें कि यह फूड मत खाओ यह फूड क करना भारी बढ़ जाएंगे अगर राठी साब यह कहते हैं कि यह वीडियो है और ऐससे यह फॉल्स वो कर रहा है यह मेरे को वो कर रहा है तो इसको रिपोर्ट करो इसको सब करने लग जाएंगे प्यूकि यहां लोग ना दो चीजों की वैसे उनाइट हो रहा है इनके पास जो subscribers, followers नहीं है एक तो वो sense of fulfillment और दूसरा common purpose common purpose क्या है to say bad things about Hindus, to question their scriptures, to question their belief, faith, to abuse Modi ji, to abuse BJP, sense of fulfillment क्या है जैसे हम इंडिया पाकिस्तान का मैस देखने गए तो हमें बड़ा मजा आता है पाकिस्तान को इंडिया हरा दे तो और पूरा sense of fulfillment feel होता है वो सही गलत थीक है वो पाकिस पीपल है जिनकी population अच्छी खासी है वो बड़ी उनकी आत्मा तरप्त हो जाती है ये राठी साब के कहने पर कुछ भी नहीं करेंगे सिर्फ अपने common purpose के लावा अब क्योंकि धुरूब राठी आम आदमी पार्टी के social media के लिए काम किया करता था तो इस कारण से वो regularly आम आ 19 जनवड़ी 2015 को धुरूब राठी आम आदमी पार्टी के official group में एक post share करता है जिसमें वो अर्वेंद केजरिवाल को बीजेपी के बाकी के नेता से compare करता है वो बताता है कि अर्वेंद केजरिवाल बेलकुल साफ शवी के व्यक्ति है और वहीं पे दूसरी तरफ नरेंदर मोदी लायर है जो योगी आदितना थे वो रेपिस्ट है अमित सा एक मर्डर है और अर्वेंद केजरिवाल एक नंबर के पक्के इमानदार नेता है आई होप कि ये वीडियो अमित सा और योगी आदितना तक भी पहुंचे था कि उनको भी पता चले कि जर्मनी में बैठा आम आद्मी पार्टी के शोचल मेडिया का एक यूट्यूबर आपके लिए क्या पोस्ट कर रहा है बाई साब ये बात हमेरे को पता ही नहीं करो यार योगी जी को टैग जरा देख तो ले भई योगी जी भी तो देखे क्या बतला नौ फरवरी 2015 को दुर्वराथी आम आद के दली के पेजेज में शेयर किये जाता है पर इस वीडियो को बाद में आगे आपको बताऊंगा फिर 17 माई 2015 को धुर्वडाटी एक और वीडियो बनाता है और उसे भी आम आद्मी पार्टी के गुरूप में शेयर करता है अब समय तेजी से बदल रहा था और लोग इंटरनेट के उपर एक्टिव हो रहे थे तो लोगों को अरविंद केज़वाल के दाओं पे समझ में आन और इस कारण से लोगों ने अरविंद केज़वाल के उपर शोशल मीडिया पर प्रिशर मनाना शुरू किया शोशल मीडिया पर अरविंद केज़वाल जी से लोग सवाल पूछ रहे थे कि आखिर आप एडवर्टीजमेंट्स में इतने सारे पैसे खर्च क्यूं कर रहे हो क्यों पैसे बरबात कर रहे हो हमारे जो पैसे हैं उनको क्यों इन सब चीजों में बरबात किया जा रहा है अब दुरूप सामने आता है और तीन माई 2016 के एक और वीडियो अप्लोड करता है जिसमें वो और इवन स्किम के लिए जो एडवर्टीजमेंट्स पैसे खर्च किय तो जो एडवर्टीजमेंट्स हमें बहुत जादा लग रही है वो शायद उन तक मुश्किल से पहुंच पा रही है तो इसलिए मुझे लगता है कि और इवन की बहुत ही ज़रूरी चीज़ है अगर हम चाहते हैं कि दिल्ली का एक एक आपमी सूर को फॉलो करें तो शायद है इतनी ही एडवर्टीजमेंट्स की जबत है हाँ यह तो यह करें गई मतला अब इनसे बूचें कि बहुत बढ़े जो है सुब चिंतक हो जिसे रियलिटी में पॉलुशन कम होगा खरीद क्यों नहीं रहे क्योंकि आप पैसा नहीं है पैसा नहीं क्योंकि आपने दुनिया पीट पीट कर कह रहे थे कि मुझे चीफ मिनिस्टर बनाओ मैं कटर इमानदार आदमी हूँ और मेरे पास इतने सारे पेजस की प्रूफ है जितने भी करप्ट लोग हैं उन सब को मैं ठेक कर दूँगा मुझे एक बार चीफ मिनिस्टर बना दो पर अभी तक कॉमनवेल्थ गोटाले में सीला दिक्षित के उपर कोई भी कारवाही नहीं हुए थी और लोग ये जाना चाहते थे कि आखिर अर्विंद केजरिवाल ये कर क्या रहा है कहां गया उनके वादे जो उन्होंने इलेक्शन के पहले किये थे 10 मई 2016 को दूर आटी एक और वीडियो अपलोड क करता है और उसमें वो अर्विंद केजरिवाल को डिफेंड करता है कि आखिर क्यों अर्विंद केजरिवाल सीला दिक्षित के उपर कुछ नहीं कर रहा है दिल्ली का मुख्यमंत्री बनने केजरी वालने शीला दिक्षित के उपर बहुत सारी करॉप्षिन के आरोप लगाते हैं मुख्यमंत्री बनने के बाद केजरी वालने इन आरोपों पर कितना एक्षिन दिया है इस बात पर बहुत बड़ी मेसंड़स्टाइडिंग है बहुत सारे लोगों पीच में तो आज मैं इसी के बारे में सच पताना चाहता हूँ इंडिया की फॉरण मिनिस्टर सुष्मा सुराज ने उस केस के लिए और इस मामले का जो पूरा दोस होता है वो बीजेपी और लेटिन गवर्नर के ऊपर थोप देता है जबकि दुरुव को अच्छे से पता था कि दो-तीन साल पहले पबलीक के प्रेशर के कारण अर्बिन के जोडिवाल ने CWG में एफायर तो किया था लेकिन उसमें सीला दिक्षित का कहीं पे भी नामो निसान नहीं था क्योंकि उस समय पे आमादी पार्टी को कॉंगरिस का सपोर्ट चाहिए था आदे दूरे फैक्स दिखाकर अब धुरुवराटी तेजी से सब्सक्राइबर्स गेन कर रहा था और एंटी मूदी होने के कारण लेफ्टिस्टों में तेजी से फेमस भी हो रहा था आमाद्मी पार्टी दूरुवराटी को 27 जुलाई 2016 को पार्टी के मैनोफेस्टू बनाने के लिए इनवाइट करती है और इस चीज को दूरुवराटी अपने फेस्बूक के उपर शेयर भी करता है धुरुराटी धीरे-धेरे आमाद्मी पार्टी के जो लीडर्ज थे, उनके जो कूकर्म थे, उनको डिफेंड कर रहा था 27 जुन 2016 को दिनेस महिना जोकी आमाद्मी पार्टी के एक लीडर है उन्होंने एक 60 साल के विक्ती को ठपड़ मारा था और इस कारण से दिली पुलिस ने उन्हें डिटेन कर दिया था वैसे ये जो दिनेस मोहनिया थे उनको दिली पुलिस ने पहले भी डिटेन किया था क्योंकि उन्हेंने महिलाओ के साथ अभधर तरीके से विवहार किया था खेर दिली पुलिस थपर मारने के लिए लोगों को गिरफतार करने लगी तो दिली की जतनी भी जनता है ना वो सब के सब अरेस्ट हो जाएंगे देखो दिली आमादी पार्टी की एक लीडर अगर किसी को थपर मारते हैं इसके बाद दुरुव एक स्टेप और आगे जाता है क्योंकि लोग शोशल मेडिया के उपर आप ट्वीट करने लगे थे पोस्ट करने लगे थे कि आम आधी पार्टी के जो लीडर्स है वो गुंड़े हैं किसी को भी थपर मार देते हैं किसी के साथ मिस्बिहेव कर देते है तो इन से मामलों को शांद करने के लिए 24 अगस 2017 को धुरुव राठी एक और वीडियो बनाता है और ये जो वीडियो था इसमें धुरुव राठी उन सभी लीडर्स को जिनके उपर के क्रिमिल चार्ज़ेश उनको डिफेंड करता है जस्टिफाइ करने की कोशिश करता है और उने क्लीन जीर दियता है तो इसमें तो कोई शक की बात ही नहीं है कि ये पॉलिटिकल कंस्पिरसी है और इससे एक साल पहले 11 सितंबर 2016 को धुरुव राठी आम आधिपार्टी के उफिशल पेज में एक पोस्ट शेयर करता है जिसमें वो दिखाता है कि कि आम आधिपार्टी के जो लीडर्स हैं उनके कैसे जीरो क्रिमिनल केसे से लेकिन वहीं पे जो बीजेबी के लीडर्स हैं उनमें 63 क्रिमिनल केसे वाले लीडर्स है चलिए इसके उपर में आपको थोड़ा सा डेटा दिखा देता हूँ क्योंकि जो द्रोवराटी है वो बार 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 डेटा डेटा करते रहता है जिस सोमनाद भारती के बार में धुरवराटी बात कर रहा था और उन्हें क्लीन चिट देता है वोइड वश करता है इन्ही सोमनाद भारती के उपर 6 क्रिमिल केसे पेंडिंग थे और क्राइम मिटर में आप देख सकते हो कि यहां पे रेड हो चुका है यह पूरी लिस्ट है उनके सारे केसे की सोमनाद भारती में 2019 में वुमें जर्नलिस्ट को प्रस्टिट्यूड बन जाने को कहा था 2014 में सोमनाद भारती पे एक युगांडियन वुमें के मोलेस्टेशन के चार्ज लगे थे और इसको कोट ने भी फ्रेम किया था और अगर दिली के चीफ मिनिश्टर अरविंद केज रिवाल जी का मैं आपके साथ डेटा शेर करूँ तो हो सकता है कि आपके दिमाग के घंटी बच जाए अरविंद केज रिवाल जी के उपर 2020 में टोटल 13 क्रिमिल केसे पेंडिंग थे और इनका जो क्राइम मीटर है वो आप देख सकते हो कि रिकॉर्ड तो हो रहा है 2016-2017 के इन पोस्ट में आप देख सकते हो कि दुरुव राटी अपने वीडियोज को आम आधी पार्टी के ऑफिशियल पेजेज में शेयर कर रहा है अब दुरुव का यूटूब चैनल एक्ष्पोनेंसियली ग्रो हो चुका था 6-7 महीने पहले 2016 में जहां पर कि दुरुव राटी के 1200 सब्सक्राइबर्स हुआ करते थे वहीं पर अब दुरुव राटी के एक लाग सब्सक्राइबर्स हो चुके थे 12 जैनवरी 2017 को भासकर सर्मा जो की आम आधिपार्टी के सूशल मीडिया के हेड है वो एक्साइटमेंट में ट्वीट कर देते हैं कि दुरुव जो की आम आधिपार्टी के रीसेर्च और सूशल मीडिया टीम का प्रोड़क्ट है उसने अंधभक्तों को एक्सपोज कर दिय है आप सबको ये वीडियो देखना चाहिए 28 फरवरी 2017 को धुरुवराटी रामजस कॉलेज पे एक वीडियो बनाता है अब इसको मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं कि आखिर इस मामले में हुआ क्या था धुरुवराटी ने क्यों रामजस कॉलेज के उपर एक वीड इस प्रोटेस्ट को कैंसल करना चाहते थे फिर लेफटिस्ट का एक स्टुडेंट ग्रूप जो कि है आई साथ उनके और ABBP के जो मेंबर्स होते हैं उनके बीच में जड़ब होती है और कई लोग घायल हो जाते हैं और इसी मामले में जो ABBP के मेंबर्स होते हैं उनको दो जाला तो उसके साथ यह सब चीजे नहीं होने चाहिए थे बट रुकिये अभी देखिया आगे-आगे क्या होता है अब धुरुफगुरमेहर को डिफेंड करता है और उसके साथ साथ उमर खालिद को भी डिफेंड करता है उमर खालिद के लिए एक सॉफ्ट कॉर्णर भी और कहता है कि यह जो पूरा मामला था ने यह पॉलिटिकल गेंज के लिए किया गया था और इसका जो पूरा दोस्त है वो बीजेपी और आरसेस के उपर मर देता है एक रामजस कॉलिज में इंसिरेंट वो जिसमें काफी जारे स्टुडेंट प्रोफेसर को मारा पीट गया इस इंसिरेंट में अब्रीप जो की बीजेबी का स्टूडेंट युनिंए और एस एफ़ाइ जो की कम्यूनिस आडिओ का स्टूडें यह दोनों इन्वल्ड थे यह एक speech देने आने वाले थे रामजस कॉलेज में, ABVP वाले यह नहीं चाहते थे कि यह speech दे, तो इन्हों ने प्रोटेस्ट किया बात प्रोटेस्टे उपर जा के दंगे पे चली गई, अब ओमार खालित को यह लोग इसलिए पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि वह एक्स्ट्री बहुत भड़क उठे और उन्होंने इसको भर भर के गालियां दे ट्विटर पे, काली गालिया इन्हीं इसको एंटी नैशनल घोशित कर दिया गया और रेप करने की धंकियां दी गई इसको, सिर्फ इसलिए क्योंकि इसने ABVP की खिलाफ बोला, अभी तक तो यह बहुत अ पुराने वीडियो से एक क्लिप उठाई और उसके सामने जूटी खबरे फैलानी शुरू कर दी, कि यह पाकिस्तान सिंपिताइजर है, यह यह वाला प्लेकार्ट दिखा कर, जब चानवीन हुई तो पता चला कि इस पूरे धंकी देने वाले मामले के पीछे, आम आदी पा और को डिफेंड करके, पूरा का पूरा जो ब्लेम है, वो बीजेपी और आरिसेस पे मढ रहा था, धुरूब यहाँ पर क्लियरली उमर खाली जैसे एंटी नेशनल को सपोर्ट कर रहा था, और वो ऐसा क्यों कर रहा था, वो आगे आप समझ जाओगे, और धुरूब इसी वीडियो में एक और बात करता है, जो कि होता है, 14,000 जो इंजियो जिनके की फॉरेंट फंडिंग को इंडियन गर्मेंट ने बैंड कर दिया था, इसके बारे में उनको वो डिफेंड करता है, कहता है कि इंडियन गर्मेंट ने 14,000 जो इंजियो जिनके की फॉरेंट फंडि उसकी foreign funding block कर दी दुरुबराटी के चिड्रे के पीछे की जो वजह थी वो यह थी कि यह जो 14,000 एंजियो जिनके foreign funding को बैन किया गया था इस पूरे लिस्ट में एक ऐसा भी एंजियो था जो कि George Soros का था open society foundations यह थोड़ा सो complicated हो रहा इसको मैं आगे आपको और simplify करके बता हूंगा पहले यह जो दुरुबराटी का पूरा patriotism is the last refuge of a scoundrel जाहिर सी बात है patriotism is the last refuge of a scoundrel हो सकता है अब आपको समझ में आ रहा हुआ कि क्यों दुरुफ एंटी नेस्टनल्स को support करता है क्यों दुरुफ देश भक्ति के खिलाफ होता है क्यों दुरुफ का connection बार बार ऐसे लोगों के साथ निकलता है जो कि हमारे देश के खिलाफ काम करते लेकिन अभी और भी के जरीए दवायर और न्यूज लॉंड्री को प्रोमोट करना शुरू कर दिया और अपने वीडियो में वह बार बार लोगो को दप्रिंट दवायर दन्यूज लॉंड्री जैसे पोर्टल को रिफर करने के लिए बूलता था कि आप सर्फ इन ही पोर्टल का विस्वास करो इनको ही पढ़ो इनके अलावा बागी के जो भी न्यूज है जासे के जी न्यूज बगरा वो सब फेक है वो सब गोदी मीडिया है वो जूटे खबरे फैलाते हैं जो इनके जूटे वाटसेफ फ़रवर्ट को पगड़ती है जैसे आल्ट न्यूज लॉजिकल इंडियन, न बिखाऊ होता जा रहा है वैसे वैसे ओनलाइन उतने ही न्यूटरल चैनल और आये जा रहे हैं जैसे न्यूज लॉज लॉंड्री या दवाय डॉट अब वह ऐसा क्यू कर रहा था वह भी आपको जल्दी समझ में आ जाएगा दूर आठी दा प्रिंट पे खुद एक राइ अब धुर्व डाटी को खुद भी ये नहीं पता था कि वो इतनी जल्दी इतना exponentially grow कर जाएगा और इतने सारे लोग उसे support करेंगे इन नौरमस amount में उसे क्योंकि support मिल रहा था और उसे इस बात का डर था कि कहीं कोई उसे expose ना कर दे इसके जो काली करतूते हैं इसको सामने ना लेया तो जनता के सामने neutral बने रहने के लिए यह जरूरी था कि दुरुव के जो पुराने पोस्ट हैं वीडियोज हैं इन सब को वो इंटरनेट के उपर से हटा दे और दुरुव ने वही क्या जितने भी पोस्ट हैं जो भी मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया उन उन सब को दुरुवराटी ने रिमूफ कर दिया यहां तक कि जिस आईडि से दुरुव आमादी पार्टी की ग्रूप में पोस्ट किया करता था उस आईडि को भी उसने डिजेबल कर दिया था और नया आईडि बनाया था जो कि फिलहाल अभी एक्टिव हैं जितने भी पो की इंटरनेट काम कैसे करता है इंटरनेट का आर्किटेक्चर क्या है तुम चाहे अपने फूट्प्रिंट कितने भी मिटालो कितने भी छीपा लो लेकिन ने चीप सकते हो कहा कहा बचोगे इसके बाद भी जो वीडियो और पोस्ट में आपको दिखाने वाला हो उन उन सब पूरी था कि ब्रेनवाश करने के लिए दुरुबराठी निउट्रल दिखे तो दुरुबराठी ने एक ग्रुप बनाया दुरुबराठी स्क्वाइड जो कि एक प्राइवेट ग्रुप था फेस्वुक के उपर और जितने भी एंटि दुरुबराठी को एक्सपोज किये और यह दुरुबराठी स्क्वाइड सिर्फ यूटूब वीडियो तक ही सिमित नहीं था इसकी निगरानी में कोरा के आंसर्स भी थे दुरुबराठी स्क्वाइड में जो एड्मिन्स के संख्याती उसको बढ़ाई गई ताकि यह जो रिपोर्टिंग का काम है वो और गये लोग और मेरे को फील भी हो गया कि थोड़ीना एंगेजमेंट भी गिर रही है तो शायद वह मास रिपोर्टिंग करेंगे तो यूट्यूब को दिखेंगा लेकिन यूट्यूब भी समझदार है वह देख लेता है कि रिपोर्टिंग किस बात पर कर रहे हो अगर वैल सब गुरूप के अंदर धुरूरा ठीके शोच्रे मेडिया से रेलेटेट बाते होती थी और साइलेक्शन केंपेनी में क्या करना है आने वाले एलेक्शन के जो मुद्य होंगे वो क्या होंगे तो इन सब चीजों को उसमें डिसकस किया जाता था देखो दूरूफ मैं अभ कोरा से जलक जंता के सामने लाना और ज़रूरी है साल बीता और 2019 आगया 2019 की अंद तक एंटाइसी एए प्रोटेस्ट शुरू हो गया और ऐस एक्सपेक्टेड धुरूराटी इसमें बढ़ चरकर सपोर्ट कर रहा था जो भी एंटाइसी एए के सपोर्ट में थे जो भी वह वह क्या था वह जा लेजिए सबसे पहला एंटाइस ये प्रोटेस्ट को आम आदमी पार्टी सपोर्ट कर रही थी दूसरा इस प्रोटेस्ट को जॉर्ट सोरस फंड कर रहा था यह सुनने में थोड़ा सा आपको अटपटा लग सकता है थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग लग स वह सब आप यहां पर लिंक होने वाला है क्योंकि जॉर्ड सोरस किसी भी कीमत पर करेंट सेंट्रल गवर्मेंट को गिराना शाहता है और इसलिए उसने भेजा हर्स मंदर को और सलील सेटी को हर्स मंदर जॉर्ड सोरस की ओपन सोसाइटी फाउंडेशन के एडवाईजरी ब बंद होने से दुर्वराटि के जो एंटिनेशनल फ्रेंड्स थे उनके फंड्स जो बंद होने वाले थे तो दुर्वराटि जिर्फ आम आदमी पार्टी से असोसेटेड नहीं है इसके जो तार है वो बहुत दूर तक जाते हैं इस एंटाई-CAA में जो रायट हुआ था उ संदिक्द तरीकों से पैसे मिले थे जिसका इस्तिमाल उसने देली दंगों में किया था अभी जो हर्ष मंदर और सरील सेटी है इनके बार में भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं जो कि एंटाई-CAA प्रोटेस्ट में आए हुए थे और वहां पे बढ़ चरके उनको सपोर्ट कर रहे थे हर्ष मंदर के उपर केस विदर जुआ था कि उसने हेट स्पीच डिलिवर किया था एंटाई-CAA प्रोटेस्ट में और कोट ने उनसे आंसर भी मांगा था यह जो सलील सेटी है वो जौड सोरस की ओपन ससाइटी फांडेशन का वाइस प्रेसेडेंट है और जो हर्ष मंदर है वो उपन ससाइटी फांडेशन के एडवाइजरी बोर्ट का मेंबर है इसके साथ साथ हर्ष मंदर जस्टिस फांडेशन के एडवाइजरी बोर्ट का भी मेंबर है अब यह जो जस्टिस फांडेशन है वो कितना खतरनाक है हमारे देश के लिए वो भ पाकिस्तान के इंटेलिजेंस एजेंसी आईसाई का एक मेंबर है तो अब हो सकता है कि आपको सारे जबाब मिल गए होंगे गिद्रुवराटी दा वायर, दा प्रिंट, दा न्यूज लॉंडरी को क्यों सपोर्ट करता है क्यों उन्हीं न्यूज सोर्स इसको आपको रिलैवर बताता है और बाकी के जो भी न्यूज पोर्टल से उनको रिफर करने के लिए नहीं बोलता है बोलता है कि वो फिक नूज फैलाते है क्यों इस्टेंस नहीं था लेकिन वहीं पर जो बाकी रिलिजन से उनको सच मानता है धुरुफ शुरुवात से ही ब्रेनवाश करने में माहिर है तब यह हर टॉपिक में अपना ग्यान देता है और लोग भरोसा कर लेते हैं आम आद्वी पार्टी के साथ काम करने के साथ-साथ इसक में खुद कई बार बोला है कि जो नाशनलिजम में वो एक बिमारी है तो इस रिसर्च को जिसमें कि मैंने बहुत जादा मेहनत किया है इसको आगे बढ़ाई और जो लोग ब्रेनवाश हुए हैं उनकी आखे खोलिये और अगर मेरे जैसा एक चोटा सा यूट्यूबर इतन कि इतनी को फायदा क्या हो रहा है तो फायदा हो रहा है मैं बताता हूं कैसे आपको ऐसा लगएगा कि स्क्राइबर सो उसके घटी नहीं रहे बढ़ी नहीं है अब उनके फॉलोवर्स तो बढ़ रहे हैं लेकिन उनकी जो क्रेडिबिलिटी है जो लोगों का उन पर ट्रस्ता वो खतम हो गया हो गया हो गया हो गया है अज से 20 साल पहले पता है कितने गंदे मतलब मैं जिस एरिया मैं रहता था चुटा था ताउन था वहाँ पर किसी बॉलिवर्स तो बढ़ रहे हैं लेकिन वहां कुरिडिबिलिटी कर रही है finally बस इतना कहूंगा यार देखो हर किसी का ideology अलग हो सकती है कोई इस field का कोई left का right कुछ भी हो सकता है ideology आपके अलग हो सकती है लेकिन ना बहरुपीया इंसान नहीं होना चाहिए वो समाज के लिए सबसे बुरा है